नमस्कार, दूरदर्शन के सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। भारतीय राजनीति की बात करें या बात करें लोकतंत्र की, तो वास्तव में इसमें पक्ष और विपक्ष ये जब दोनों ही मजबूत होते हैं तब कहा जाता है कि लोकतंत्र वास्तव में मजबूत होता है। हर एक राज्य के हिसाब से यदि हम बात करें तो एक सत्ता पक्ष होता है और दूसरा जो विपक्ष होता है वो ये तय करता है कि वास्तव में जो राज्य में शासन कर रही सरकार है वो जन आकांक्षाओं पर खरी उतर रही है अथवा नहीं उतर रही है। साथ ही उनके संगठन का क्या विचार है और वो विचार जनता तक कैसे पहुंचे, ये भी कार्यक्रम निरंतर रूप से चलते रहते हैं। आज के इस कार्यक्रम में हमारे साथ हैं भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश जी पूनिया। सतीश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार।
हम सतीश जी से चर्चा करेंगे इस कार्यक्रम में जिस प्रकार से इस समय देश और प्रदेश की स्थितियां हैं, दो हज़ार बीस का जो वर्ष है कोरोना में जिस प्रकार से बीता है, पार्टी ने क्या नवाचार किए हैं, वर्तमान में केंद्र सरकार की ओर से जो किसानों के कल्याण के लिए बिल लाया गया है उसको लेकर किस प्रकार की स्थितियां बनी हुई हैं देश में, इन तमाम विषयों पर चर्चा करेंगे। सतीश जी, सबसे पहले आपसे जानकारी ये चाहेंगे कि जिस प्रकार से केंद्र सरकार का ये दावा है कि किसानों के कल्याण के लिए जो कानून बनाए गए हैं वो एक तरफ है, दूसरी तरफ अनेक किसान संगठन उसके विरोध में भी आंदोलन कर रहे हैं, अनेक किसान संगठन उसके समर्थन में भी केंद्रीय कृषि मंत्री के पास जाकर अपना पक्ष रख रहे हैं। क्या इस कानून में ऐसे विशेष प्रावधान हैं, क्या कुछ ऐसे विशेष मुद्दे हैं जो किसानों के कल्याण के लिए केंद्र सरकार लेकर आई है?
देखिए, भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और इसमें भारत की उस अर्थव्यवस्था में किसान एक बड़ी ताकत है, खेती।
जी।
आज अभी आपने कोरोना का जिक्र किया तो कोरोना के कालखंड में भी खेती एक अकेला सेक्टर था जिसमें 3.4 प्रतिशत की वृद्धि उसमें निश्चित की गई और अन्यथा भी हमारी जीडीपी का लगभग 14 प्रतिशत इसी खेती के जरिए हासिल होता है।
जी।
तो किसान आज़ादी के बाद, क्योंकि हमारे यहाँ परंपरागत खेती होती थी और सामान्य तौर पर उस परंपरागत खेती से लागत ज़्यादा होती थी, किसान का परिश्रम ज़्यादा होता था, उसको कीमत कम मिलती थी और जोखिम बिल्कुल तय नहीं होती थी।
जी। जी।
एक बहुत लंबे अरसे तक, क्योंकि देश में एक पार्टी का शासन रहा, बहुत लंबे अरसे तक वो शासन में रहे, लेकिन अंग्रेज़ों के जाने के बाद तक कांग्रेस पार्टी ने एक लंबे अरसे तक शासन किया, बीच में कुछ कालखंड में दूसरी सरकारें आई, लेकिन मैं यदि निरपेक्ष तरीके से आकलन करूं तो वास्तव में उस मेहनत कश किसान के सामने एक बड़ी चुनौती थी।
जी।
जो मैंने कहा कि खेती में जोखिम बहुत है, धीरे धीरे आबादी बढ़ी, परिवार बढ़े तो जोत कम हो गई, तो जो छोटा किसान है उसके लिए चुनौती बड़ी थी, बड़े ज़मींदारों के लिए इतना संघर्ष नहीं था।
जी।
इसलिए खेती में ये विरोधाभास चलता रहा कि किस तरीके से लागत कम हो, कीमत ठीक मिले, जोखिम तय हो और भारत का किसान भी विश्व के किसानों के समकक्ष खड़ा हो। मुझे लगता है कि एक समय था धीरे धीरे किसान एक, क्योंकि केवल किसान के नाते नहीं, एक बड़ा वोट बैंक भी है, मतदाता भी है।
जी।
हम यदि आकलन करें तो लगभग बावन करोड़ लोग खेती या उससे जुड़े धंधों पे निर्भर हैं। और जो अभी पीएम किसान सम्मान निधि का आंकड़ा आया लगभग चौदह करोड़ किसान। तो पहली बार जो मैं समझता हूं कि अटल बिहारी वाजपेयी जी ने जब शासन संभाला नब्बे के दशक में, वो पहला कालखंड था जिसमें किसान क्रेडिट कार्ड एक बड़ी योजना थी।
जी।
और आज दुनिया भारत के किसी हिस्से में किसी किसान से पूछेंगे कि आपको कौन सी ऐसी नीति जिससे सबसे पहले संबल मिला, तो केसीसी का जिक्र करेगा, किसान क्रेडिट कार्ड का जिक्र करेगा। दूसरा हम देखते हैं आज पूरे भारत के गांव में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के बोर्ड आपको दिखेंगे। तो बेसिकली समस्या थी कि किसान अपने उपज को मंडी में लेके जाए कैसे, सीमित साधन थे, सड़कें थी नहीं।
हम्म।
इस पीएमजीएसवाई से, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना से किसानों की दशा और दिशा बदली।
जी।
तीसरी जो मैंने बात कही जोखिम की, कि किसान बहुत तूफान आया, आंधी आई, ओले हुए, सूखा पड़ा, तो उसकी जीती जागती फसल का किसी तरीके से कोई इंश्योरेंस नहीं था, बीमा नहीं था। मोटर का बीमा होता है, मकान का, दुकान का, सब तरीके का बीमा होता था। लेकिन वाजपेयी साहब ने एक अभिनव पहल की, किसानों को फसल बीमा योजना का एक बड़ी सौगात दी। तो मैं समझता हूं कि एक क्रांतिकारी बदलाव उनके दौर में शुरू हुआ।
जी।
अब जो चर्चा चली, आपने जिक्र किया किसान आंदोलन का भी, मुझे लगता है कि इसकी चर्चाएं देश में खूब हुई हैं, हो भी रही हैं, आंदोलन भी चल रहा है। और लोकतंत्र में किसी भी कानून के प्रति, किसी व्यवस्था के प्रति असहमति हो सकती है। अभिव्यक्ति की आज़ादी भारत का संविधान देता है। भारत एक ऐसा निरपेक्ष देश है इस मामले में कि उसने सब तरीके की व्यवस्थाओं के बीच में भी अभिव्यक्ति की आज़ादी को अक्षुण्ण रखा है। इसलिए उस नाते कुछ किसान संगठन या कुछ धीरे धीरे उसमें और लोग भी शरीक हो गए।
वाजपेयी जी के बाद में जो बड़ा क्रांतिकारी बदलाव आया वो था तीनों कृषि कानून। एक कानून कीमत के बारे में था, एक एसेंशियल कमोडिटीज़ के बारे में था और एक मंडियों के बारे में था।
जी।
अब सामान्य तौर पर मोदी जी की सरकार ने आने के बाद में जो व्यवस्था की, बीज से लेके बाजार तक कहा जाता है कि उन्नत बीज कैसे और बाजार कैसे मिले, तो एक अनवरत श्रृंखला है कि उन्होंने बहुत योजनाबद्ध तरीके से ये जो तीनों बिल आए, ये बिल भारत के इतिहास में वाजपेयी जी ने जो रिफॉर्म किए उसको मोदी जी ने आगे बढ़ाया और ये तीनों बिल ये कहते हैं कि इससे किसान का अहित नहीं होगा। सामान्य तरीके से समझें तो किसान पहले मंडियों में अपनी फसल को बेचने के लिए पाबंद था, उसको टैक्स चुकाना होता है। आज वो इस बारे में पूरे तरीके से मुक्त है, मंडी में बेचे या मंडी के बाहर बेचे, राजस्थान में बेचे या गुजरात में बेचे, वरना दूसरे प्रदेश में पाबंदी थी, तो उसको आज़ादी मिली।
पाबंदी थी।
किसान अपनी फसल को जहां उसको कीमत मिलेगी वहां बेचेगा। एक विरोधाभास ये खड़ा हुआ कि एमएसपी का क्या होगा। प्रधानमंत्री जी ने स्पष्ट तौर पे कहा, कृषि मंत्री ने कहा है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य, इसमें भी सुधार हुआ।
जी।
आज़ादी के बाद मोदी सरकार ऐसी सरकार है जिसने चौदह फसलों में एमएसपी को डेढ़ गुना किया।
जी।
बाजरा हमारे यहाँ हज़ार से भी नीचे बिकता था, पाँच सौ, सात सौ, आठ सौ बिकता था, आज इक्कीस सौ पचास रुपये उसकी न्यूनतम समर्थन मूल्य है।
नहीं, आपका ये कहना है कि मोदी सरकार में जिस प्रकार से न्यूनतम समर्थन मूल्य भी बढ़ा है, अनेक विशेष प्रावधान भी जोड़े गए हैं जिससे किसानों को बहुत लाभ पहुंचने वाला है, फिर क्या कारण है कि किसान इतने दिनों से आंदोलन कर रहे हैं? क्या कहीं ना कहीं ये जो लाभ हैं इन कानूनों के, ये भारतीय जनता पार्टी या केंद्र सरकार ठीक प्रकार से किसानों तक नहीं पहुंचा पाई है?
नहीं, जैसे मैंने कहा कि देश में एक बड़ी आबादी है और लगभग देखें तो साठ सत्तर करोड़ लोग खेती खेती से जुड़े हुए लोग हैं, तो एक बड़ी तादाद है। आंदोलन करने वाले कितने लोग हैं और आंदोलन करने के लिए सिर्फ पंजाब और हरियाणा ही क्यों, देश के बहुत सारे हिस्से, राजस्थान का भी जिक्र करें तो आज करौली का किसान शांत है, उदयपुर के किसान को सरोकार नहीं है, बाड़मेर में संतुष्टि है, जैसलमेर में।
हम्म। जी।
तो किसानों को अच्छे से तरीके से पता है कि ये तीनों बिल उसके हक में है। ये जो आंदोलन है, इस आंदोलन के बारे में मुझे कहना नहीं, क्योंकि मैंने कहा कि असहमति या लोकतांत्रिक तरीके से अपनी बात कहना, लेकिन वहाँ जिस तरीके का दृश्य दिखता है, जो चेहरे दिखते हैं और जो मीडिया पे, सोशल मीडिया पे हम लोग देखते हैं, तो मुझे लगता है कि किसानों के नाम पर इस आंदोलन की दिशा बदली जा रही है और वो किसानों के हक में भी नहीं है।
जी। जी।
आज किसान पूरे तरीके से, किसी भी किसान को कहेंगे तो बिल्कुल इस बात से तैयार होगा। रही बात मंडियों की, मान लीजिए कहीं मंडी के व्यापारी को ऐतराज है और किसी ने कहा कि इसमें उनकी भूमिका भी हो सकती है, लेकिन मंडी के व्यापारी को टैक्स के जरिए उसको आमदनी होती है।
लेकिन मंडी के बाहर भी सरकार ने भी कहा है कि यदि ऐसा लगे सरकारें स्वतंत्र है, पर मुझे लगता है कि इससे मंडियां खत्म नहीं होंगी।
जी।
किसानों की मंडी के साथ में जो बॉन्डिंग है वहाँ व्यापार अनवरत चलेगा, कोई मंडी खत्म नहीं हुई है।
हम्म।
आंदोलन चल रहा है महीने भर से, कहीं कोई मंडी ये जो बिल आए उसके बाद मंडियां भी चल रही हैं, वहाँ मंडियों में काम करने वाले आढ़ती अपना कारोबार कर रहे हैं, किसान भी अपनी फसल ले जा रहा है। तो मुझे लगता है कि इस आंदोलन ये सियासी ज़्यादा है, राजनीतिक ज़्यादा है। आशास्पद बात यह है कि ये जो बिलों का जिक्र आपने किया, ये तमाम दलों के एजेंडा में उनके घोषणा पत्रों में रहा है।
जी।
उदाहरण के तौर पर 2019 के कांग्रेस पार्टी के घोषणा पत्र में रहा है। आज वो यू टर्न करती है तो वो केवल राजनीतिक लाभ के लिए करती है। जो किसान यूनियन है उसने इस बात पर प्रसन्नता जाहिर की थी कि मोदी जी ने तीनों कृषि बिल ला के हमारी अपनी नीति को स्पष्ट किया और किसानों के हक का काम किया है।
जी।
जो खुद कांग्रेस पार्टी के नेता थे कमलनाथ, वो इसी समिति में थे जिसमें मंडियों को इस तरीके से समाप्ति की बात कही गई।
जी।
मुझे लगता है कि केवल जो आंदोलन है उसमें इस तरीके के लोग राजनीतिक लाभ के लिए किसानों को ज़रूर उनको भ्रमित करके गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन 25 दिसंबर को प्रधानमंत्री जी ने जो राष्ट्र के नाम संबोधन किया और देश के हर किसानों से, अरुणाचल के किसान से बात की, उत्तर प्रदेश के किसान से बात की, कर्नाटक के किसान से बात की, इन सारे विषयों पर समग्रता से उन्होंने पक्ष रखा है। मुझे लगता है कि उनकी बातचीत के बाद में पूरा शीशे की तरह साफ हो गया, किसी तरीके का भ्रम नहीं है, किसी तरीके का असंतोष नहीं है, और जो आंदोलन है वो अपने बात करने के लिए स्वतंत्र है। पर मुझे अभी भी लगता है, मैंने देखा कि लोकतंत्र की ही ताकत है कि लोकतंत्र से चुनी हुई सरकार 25 बार, केवल एक बार नहीं, पच्चीसों बार इस तरीके की डायलॉग और चर्चाएं हुई हैं। और मैं तो आज भी इस पक्ष का हूं कि इस पूरे घटनाक्रम का सरकार की तरफ से, मोदी जी की सरकार की तरफ से सार्थक और सकारात्मक समाधान निश्चित रूप से निकलेगा।
तो डॉक्टर सतीश पूनिया जी का ये कहना है कि वास्तव में केंद्र सरकार भी निरंतर किसानों से संवाद कर रही है, अनेक बार बातचीत हो भी चुकी है और साथ में इस चर्चा में ये भी विषय आया है कि इस आंदोलन में एक हम कह सकते हैं अभिव्यक्ति की आज़ादी एक अपना विषय है, लोग अपना पक्ष रख सकते हैं, लेकिन यदि उसके पीछे यदि राजनीति है और उस प्रकार का दिमाग है कि किसी भी चीज़ का केवल विरोध करना है, तो फिर हो सकता है कि ऐसे लोगों को समझाना भी कठिन हो सकता है। तमाम मीडिया रिपोर्ट्स की भी हम बात करें और जिस प्रकार से अभी इस चर्चा में भी ये विषय आया कि कांग्रेस पार्टी के घोषणा पत्र में भी जो कृषि के क्षेत्र में सुधार के कार्य होने वाले थे, जिनका उल्लेख वहां किया गया है, उन्हीं चीज़ों को, उनमें से अनेक चीज़ों को भी इन कानूनों के माध्यम से आगे बढ़ाने की बात की गई है। अनेक मीडिया रिपोर्ट्स में भी ये बातें आई हैं कि जब कांग्रेस की सरकार थी उस समय जब बातें होती थी तब भी कहीं ना कहीं इसी प्रकार के सुधार की बात होती थी। अपितु साथ में विषय ये भी है कि केंद्र सरकार जिस प्रकार से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी समय समय पर कहते हैं किसानों की आय बढ़ाने की बात, किसानों की आय दोगुनी करने की बात, उस दिशा में भी निरंतर काम हो रहे हैं। किसानों के कल्याण के लिए भी विशेष योजनाएं बनी हैं। तो सतीश जी, आपसे जानकारी ये भी चाहेंगे, जिस प्रकार से केंद्र सरकार ये मोदी पार्ट टू हम की जब बात करते हैं, इसमें किसानों के लिए क्या कुछ और नई विशेष चीजें इन कानूनों के माध्यम से आई हैं जो आज तक कभी देश में नहीं हो पाई?
देखिए, एक तो जो मैंने जो रिफॉर्म की बात की, सुधार की बात की, देश में यूरिया की कालाबाजारी होती थी, आज नीम कोटेड यूरिया से उस कालाबाजारी पर ताला लग गया, वो बंद हो गई।
जी। हम्म। जी।
हमारे किसान को, मैंने जैसे कहा कि किसान दुनिया के किसानों से कम्पीट करे, प्रतिस्पर्धा करे, तो अभी तक पारंपरिक खेती करता था, लेकिन उसकी ज़मीन की उर्वरा क्षमता कितनी है, किस फसल के उपयुक्त है, कितनी खाद, कितना बीज, कितना पानी।
हम्म।
इसलिए सॉइल हेल्थ कार्ड लगभग 22 करोड़ किसानों को एक बड़ा क्रांतिकारी इस तरीके का उपक्रम था, जिससे 22 करोड़ किसानों को खेती के बारे में और उसकी उपज के बारे में, उसकी फसल के बारे में, उसकी ज़मीन के बारे में पूरे तरीके से जानकारी हुई और आज बहुत सारे किसानों ने इसका लाभ लिया। अभी जो नई जो 25 तारीख को जो बड़ा काम किया, 9 करोड़ किसानों को प्रधानमंत्री जी ने 18,000 करोड़ रुपए ट्रांसफ़र किए।
जी।
सामान्य तौर पर कोई ये कह सकता है कि 6,000 रुपये साल में क्या होता है, लेकिन कई किसानों ने अपनी जुबान से कहा कि कोरोना के कालखंड में जब सारे रिसोर्सेज बंद हो गए तो वो 6,000 रुपये उसके लिए संबल बन के आए।
जी।
उससे छोटी मोटी जो जोत के किसान हैं उनको खाद का, बीज का, अनेक किस्म का लाभ मिला। ये जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि है, ये विश्व का सबसे बड़ा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र स्कीम है जो दुनिया के किसी भी देश में नहीं है, केवल भारत के किसानों के लिए है।
जी।
तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं खेती में, जो उन्नत खेती के लिए जो नवाचार हुए उसमें धीरे धीरे अब पारंपरिक खेती छोड़ के किसान बागवानी की तरफ, फलों की खेती की तरफ बढ़ रहा है। और ये हमने देखा है कि खेती के अलावा जो दूसरे धंधे भी हैं, आज मैं कहूँ कि भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा दुग्ध उत्पादक देश है।
जी।
ये खेती से जुड़ा हुआ, पशुपालन से जुड़ा हुआ धंधा है।
पशुपालन से जुड़ा हुआ विषय है।
पशुपालन के लिए, पशुपालकों के लिए भी प्रधानमंत्री जी ने इससे पहले की जो योजनाएं तय की, कोरोना के कालखंड में जो घोषणा की थी, उसमें 10 लगभग ऐसे जो पशु हैं हमारे भारत के, ऐसे उन तमाम पशुओं के लिए दस हज़ार करोड़ से भी ऊपर एक योजना ऐसी लाए जिसमें उनको वैक्सीनेशन की, फ्री वैक्सीनेशन की स्कीम वो लेके आए, और जिससे प्रदेश के और देश के पशुओं को जो रोग होता था उससे मुक्ति मिलेगी और किसान का खर्चा भी बचेगा, उसका पशु सुरक्षित रहेगा और वो पशुपालन की तरफ प्रेरित होगा।
जी।
तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। किसानों के लिए पेंशन की कोई सोचता नहीं था। आज साठ बरस से ऊपर के किसान के लिए प्रति माह तीन हज़ार की पेंशन का प्रावधान ये किया है ताकि किसान बुढ़ापे में ऐसी अवस्था में जब शारीरिक श्रम के लिए वो अशक्त हो जाए तो उसको एक तरीके का संबल मिले।
जी।
तो ऐसी अनेकों योजनाएं हैं जिसके जरिए जो बुनियादी योजनाएं लागू की उसका लाभ तो किसान ले ही रहे हैं, चाहे वो जनधन की योजना हो, चाहे उज्ज्वला की हो, चाहे आवास की हो। आज पूरे देश में दस करोड़ से भी ज़्यादा आवास बनकर तैयार हुए।
जी।
तो मुझे लगता है कि किसानों को भी एक बड़ा संबल मिला।
तो इस प्रकार से कहा जा सकता है कि वास्तव में जैसे भारत को कृषि प्रधान देश कहा जाता है, इसी मूल भावना को ध्यान में रखते हुए माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किसानों की आय दोगुनी करने की बात की। इसको लेकर उन्होंने जिस प्रकार से नियम कानून बनाने हैं उस दिशा में भी आगे बढ़े। किसानों को जो आर्थिक रूप से सहायता करने की बात है उसको भी किसान सम्मान निधि नाम दिया गया है, अन्नदाता है और उसका सम्मान वास्तव में बहुत आवश्यक है। कहीं ना कहीं ये भाव भी केंद्र सरकार के मन में रहा होगा। सतीश जी, जिस प्रकार से प्रधानमंत्री जी मन की बात किया करते हैं, वर्ष 2020 जाने को है, इस वर्ष में भी जिस प्रकार से जितनी भी समय समय पर रविवार को मोदी जी मन की बात किया करते थे, इस बार की चर्चा में वो गीता के महत्व की चर्चा भी करते हैं, युवाओं को गीता का महत्व समझाते हैं, दूसरी तरफ गुरु गोविंद सिंह जी और उनके साहिबजादों के बलिदान की भी बात करते हैं और आत्मनिर्भर भारत की भी बात करते हैं। क्या कुछ संदेश सार रूप में इस वर्ष का मन की बात के माध्यम से देखने को मिला?
देखिए, मैं एक श्रोता के नाते और दर्शक के नाते और नियमित रूप से सुनता हूँ।
जी।
ये साल का ये आखिरी एपिसोड था मन की बात का, अभी रविवार को। मैं उसको यदि तुलना करूं तो एक तरफ सरदार पटेल स्मरण होते हैं कि उन्होंने पूरे देश भर में रियासतों का एकीकरण किया और भारत को एकता के सूत्र में बांधा।
जी।
हम लोग यही कहते हैं कि अनेकता में एकता भारत की विशेषता और अलग अलग विभिन्नताओं के बीच में भारत एक कैसे रहे। वाजपेयी साहब ने एक शुरुआत की, रेल से जोड़ने की कोशिश की, टेली टेलीफोन नेटवर्क से जोड़ने की कोशिश की, लेकिन मन की बात से भारत के लोगों को मनों से जोड़ा, दिलों से जोड़ा।
जी।
इसलिए मुझे सरदार पटेल साहब का स्मरण आता है कि मोदी जी ने इस मन की बात के जरिए वो सब काम किया कि वो अरुणाचल के लोगों से कनेक्ट होते हैं, वो सीधे सीधे कश्मीर के केसर की बात करते हैं कि केसर का किस तरीके की क्वालिटी, गुणवत्ता और किस तरीके से उसका बाजार हो।
जी। हम्म। जी।
वो चीनी खिलौनों के मुकाबले उदयपुर के बाजार के लकड़ी के खिलौनों का जिक्र करते हैं।
हम्म।
वो जब गीता का जिक्र करते हैं तो नई पीढ़ी को गीता का जो कर्म का संदेश है वो मिले तो वो तो है ही, लेकिन उन्होंने तो साक्षात जापान के प्रधानमंत्री को गीता भेंट करके कहा कि भारत की तरफ से दुनिया को देने वाला सबसे बड़ा उपहार है।
जी।
इस मन की बात के जरिए जो गीता पे या अन्य अन्य विषयों पर उन्होंने जो बात रखी, मैं पूरे साल भर से जब देखते हैं तो उन्होंने सारे पक्षों को छुआ है।
जी।
और उससे सामान्य किसी शिक्षक से बात करते हैं जिसने कोई नवाचार किया, किसी खेत के किसान से बात करते हैं जिसने कोई अच्छी बात कही, तो उनके चेहरे खिल खिल उठते हैं। प्रधानमंत्री जी से बात करते हैं, वो बच्चों से बात करते हैं, उनसे साक्षात्कार करते हैं, उनसे रूबरू होते हैं, वो सैनिकों से बात करते हैं।
जी।
तो मुझे लगता है कि मन की बात का जो एपिसोड है ये एक अभिनव प्रयोग था, एक परिपूर्णता लिए हुए था। और भारत के ये जो नई पीढ़ी है और नई पीढ़ी के साथ साथ जो आज का भारत है, उसमें ये मन की बात भी मुझे लगता है कि भारत का समाज का बदलाव और देश का जो पूरे तरीके से पुनर्निर्माण होगा उसमें मन की बात भी एक बड़ा कारक साबित होगा।
जी। तो भारत का पुनर्निर्माण होगा, उसमें मन की बात भी एक महत्वपूर्ण घटक साबित हो सकता है, ये कहना है डॉक्टर सतीश जी पूनिया का। और वास्तव में श्रेष्ठ जन ऐसा कहते हैं कि यदि राजनीति में आप काम कर रहे हैं, राजनीतिक क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में आप काम कर रहे हैं, वहाँ विरोधी दलों से, विपक्षी दलों से आपके मतभेद हो सकते हैं, मनभेद नहीं होने चाहिए। और कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जिस प्रकार से निरंतर मन की बात कर रहे हैं, युवाओं को संस्कारित करने की बात करते हैं, देश में एक आत्मविश्वास का भाव जागृत करने का प्रयास करते हैं और मनों में किसी प्रकार का भेद नहीं हो, ये भी वो प्रयास करते हैं। सतीश जी, हम चर्चा करेंगे प्रदेश को लेकर, जिस प्रकार से राजस्थान में कांग्रेस की सरकार को भी दो वर्ष अभी पूरे हुए हैं, क्या आकलन करते हैं सरकार को लेकर, किस प्रकार की स्थितियां हैं?
आमतौर पर ये माना जाता है कि विपक्ष का धर्म और विपक्ष की भूमिका सत्ता का विरोध है।
जी।
मैं लगभग नब्बे से राजनीति में और मैं निरपेक्ष तरीके से यहाँ इस मंच पे बात कहूँगा कि मेरी आ, समझ में, मेरी जानकारी में और मेरे देखने में राजस्थान के इतिहास में इस तरीके की अकर्मण्य, नकारा, भ्रष्ट और अराजक सरकार नहीं आई और उसके भी लॉजिकल कारण है। खिलाड़ी जब मैदान पे अपनी परफॉर्मेंस देता है तो उसका भी वो आकलन करता है।
जी।
मुझे लगता है ये सरकार भी यदि आकलन कर रही होगी तो उसको पता लगेगा कि उसने पिछली बजाय इस बार कम परफॉर्म किया। सरकारें पहले भी रही, लेकिन ये सरकार कुछ ऐसे पहलू हैं, क्योंकि शुरुआत झूठ की बुनियाद पर हुई। हम किसानों की बात कर रहे थे, कांग्रेस के नेता ने अनेक मंचों पर कहा कि दस गिनेंगे और किसानों का, राजस्थान के किसानों का पूरा कर्जा माफ हो जाएगा।
जी।
सरकार की ये पहली वादा खिलाफी थी। राजस्थान के असंख्य बेरोजगार हजारों नहीं लाखों अलग अलग तबके के और सड़कों पर हैं। इस कोरोना के कालखंड में हम देखते हैं कि प्रोटोकॉल का उल्लंघन करके भी वो लोग सर्दी में भी सड़कों पर आ जाते हैं। ढाई लाख के करीब संविदा कर्मी हैं जो नियमितीकरण का इंतजार कर रहे हैं। हमारे से कुछ ही दूरी पर आशा सहयोगिनी है जिन्होंने कोरोना के योद्धा के रूप में काम किया, वो सर्दी में ठिठुर कर आंदोलन कर रही हैं। उनको बाहर की दुनिया दिखती है लेकिन घर नहीं दिखता, और इसलिए बेरोजगारों के साथ दूसरा बड़ा अन्याय।
जी।
राजस्थान हमारे यहाँ शांतिप्रिय प्रदेश कहा जाता है और राजस्थान को लोग पसंद करते थे कि राजस्थान में सुकून है, बाहर के लोग यहाँ बसने के लिए आते थे। आज राजधानी की बात भी करें तो राजस्थान केवल जयपुर नहीं, पूरा राजस्थान भी यदि क्राइम कैपिटल कहा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। मुझे इस बात की शर्मिंदगी भी, अफसोस भी है कि शांतिपूर्ण पूर्व राजस्थान, शांतिपूर्ण राजस्थान और उसको अपराधों ने इस तरीके से घेर लिया। आज चार लाख पिचहत्तर हजार एफ I R थानों में दर्ज होती हैं दो साल में, तो एक बड़ा आंकड़ा है। और नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो इस बात को प्रमाणित करता है कि राजस्थान सर्वाधिक अपराधग्रस्त राज्यों में शुमार हो गया है। महिला अपराधों में बढ़ोतरी हुई, सरकार कुछ भी कहे लेकिन गैंग रेप की, बलात्कार की, लूटपाट की, हत्याओं की, और पिछले यदि छः महीनों का आकलन करें जयपुर की भरी सड़कों पर सरेआम गोली मारकर हत्या करना, ये एक बानगी है सरकार की। नित्य प्रति जिस तरह की घटनाएं होती हैं तो यूँ लगता है कि सरकार का इकबाल खत्म हो गया। तो कुल मिलाकर मैं यदि आकलन करूं तो ये सरकार, ये तीन ऐसे मुद्दे थे जिस पर पूरे तरीके से विफल हुई। सरकार ने कहा कि हमने कोरोना का प्रबंधन किया, लेकिन राजस्थान में सरकार आंकड़ों से खेलती रही, मौतों का आंकड़ा छिपाया, संक्रमण का आंकड़ा छिपाया, और राजस्थान उसी तरीके पे सर्वाधिक कोरोना ग्रसित राज्यों में भी शुमार हुआ।
जी।
कोरोना के मामले में सरकार पूरे तरीके से विफल हुई। तो बहुत एक लंबी फहरिस्त है, मैं इस मंच पर बात करूंगा तो शायद बहुत लंबा समय लगेगा।
नहीं, आपने इस चर्चा में जिस प्रकार के शब्दों का उपयोग किया, आपने, हम कह सकते हैं कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री ने अपनी ही पार्टी के एक वरिष्ठ नेता के खिलाफ जिस प्रकार के शब्दों का उपयोग किया था, आप सरकार के लिए भी उस प्रकार से बात कर रहे हैं, लेकिन इससे पहले आपने ये भी कहा कि निरपेक्ष रूप से यदि आप आंकलन करते हैं तो निरपेक्ष रूप से यदि आकलन करते हैं तो क्या दो वर्ष में प्रदेश की कांग्रेस सरकार का कोई एक काम आपको पसंद आया कि एक काम कोई उन्होंने ठीक किया होगा? किसी काम के लिए पीठ थपथपाना चाहेंगे?
नहीं, बिल्कुल नहीं। इस सरकार का पन्ना भी कोरा है और कांग्रेस पार्टी की स्लेट भी खाली है। जो काम किए हैं वो सबके सामने दिख रहे हैं कि इन्होंने अपनी पार्टी में विग्रह हुआ, चौंतीस दिन बाड़ाबंदी हुई, अपनी पार्टी के अध्यक्ष को बर्खास्त किया, डिप्टी चीफ मिनिस्टर को बर्खास्त किया। तो कुल मिलाकर उपलब्धियों के नाम पे कुछ नहीं है, लेकिन विफलताओं के नाम पे इनकी पूरी झोली भरी हुई है।
पिछले दिनों प्रदेश में स्थानीय निकाय के चुनाव हुए, नगर निगमों के भी चुनाव हुए, जिला परिषद और पंचायत समितियों में भी चुनाव हुए।
सामान्यतः ये कहा जाता है कि प्रदेश में जो सरकार होती है उसको उसका स्वाभाविक रूप से एक लाभ मिलता है, लेकिन जिस प्रकार के परिणाम आए वो वास्तव में कह सकते हैं उनके भी सब विशेषज्ञ अपने अपने स्तर पर उनका आकलन कर रहे हैं, उनकी विवेचना कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते आप भाजपा के प्रदर्शन से इन स्थानीय निकाय चुनाव में कितना संतुष्ट हैं?
देखिए, दो चुनाव हुए।
जी।
एक पंचायती राज का बड़ा चुनाव था जिसमें 21 जिला परिषदों के चुनाव हुए और 222 पंचायत समितियां थी।
हम्म।
ग्रास रूट की उस राजनीति का ये बड़ा आधार स्तंभ है जो चुनाव होते हैं।
जी।
दो करोड़ इकतालीस लाख मतदाता थे राजस्थान के। साढ़े चार करोड़ मतदाताओं में दो करोड़ इकतालीस लाख यानी आधे से भी ज़्यादा मतदाता, और वो सरकार के खिलाफ मतदान करते हैं। तो जो आपने प्रश्न पूछा उसका जवाब वहीं मिल जाता है कि राजस्थान की अधिसंख्य जनता जिसमें अधिकांश किसान हैं, ये सारा ग्रामीण परिवेश का चुनाव था जिसमें बहुत नीचे तक ग्राम पंचायतों से लेके और जिला परिषदों तक चुनाव होते हैं।
जी।
यानी राजस्थान का किसान इस सरकार की नीतियों के खिलाफ है, चाहे वो बिजली के बिलों का हो जो दस हज़ार की सब्सिडी पूर्ववर्ती सरकार देती थी इन्होंने बंद कर दी, या कर्जा माफी भी होगा, या दो दूसरे भी कारण, बेरोजगारी भी उसमें कारक हो सकता है।
हम्म।
तो ये पहला चुनाव था इस दो साल के कालखंड में जिसमें एक तरीके से रेफरेंडम ही था इस सरकार के खिलाफ।
जी।
और उसमें भी भारतीय जनता पार्टी, आपने अध्यक्ष के नाते पूछा तो मैं संतोष व्यक्त कर सकता हूं कि राजस्थान की जनता का मैं आभार व्यक्त करूंगा, क्योंकि ये पहली बार हुआ राजस्थान के इतिहास में पंचायती राज के चुनाव। नहीं तो आमतौर पर धारणा यह होती है कि जिसकी सरकार होती है कड़ी से कड़ी जोड़ी है और सरकार होती है उसी के साथ चलते हैं, पर जनता का मिजाज इस बार सरकार के साथ नहीं था।
जी।
दूसरा चुनाव हुआ निकायों का। अब उसको सरकार अपनी उपलब्धि के तौर पर किसी तरीके से करती होगी गिनती, लेकिन आप देखिए कि उसमें 50 निकायों में 32 निकायों में निर्दलियों को बढ़त मिली।
जी।
मैं मानता हूं हमें भी नहीं मिली, लेकिन कांग्रेस पार्टी को भी नहीं मिली। बत्तीस निर्दलियों को बढ़त मिली, कांग्रेस पार्टी को सिर्फ दो हज़ार आठ सौ अट्ठासी वोटों का हमसे लीड मिली। और पंचायती राज में हम कितने से जीते? एक लाख उनचास हजार वोटों से हमने लीड किया। इक्कीस में से चौदह जिला परिषदों में जीते, दो सौ बाईस में से एक सौ दो पंचायत समितियों में जीते। तो कुल मिलाकर ये बानगी थी चुनाव परिणामों की कि ये दोनों ही परिणाम सरकार के खिलाफ गए और पंचायती राज में हमारे हक में गए।
सतीश जी, आपसे एक जानकारी संगठन के रूप में भी चाहेंगे, जिस संगठन का आप प्रतिनिधित्व करते हैं, नए मोर्चों के प्रदेश अध्यक्षों का गठन हो रहा है, पार्टी में संगठन का विस्तार हो रहा है। एक राजस्थान की राजनीति में सामान्यतः ये माना जाता है आपको लेकर, आपने अनेक वरिष्ठ नेताओं के साथ में संगठन में काम किया है, अनेक बार प्रदेश में महामंत्री भी आप रहे हैं, कार्यकर्ताओं का नेता आपको कहा जाता है खासतौर पर। संगठन की रीति नीति जो है उसको आगे बढ़ाने में डॉक्टर सतीश पूनिया क्या कुछ नवाचार करने वाले हैं आने वाले दिनों में, क्या कुछ नई चीज संगठन में भाजपा के कार्यकर्ताओं को देखने को मिल सकती है?
देखिए, मेरे सामने मैं मानता हूँ कि मुझे अल्पायु में बड़ी जिम्मेवारी मिली और वो परिश्रम, काम और पार्टी ने जैसा उचित समझा मुझे जिम्मेवारी दी, मेरे लिए चुनौती थी। और एक चुनौती कोरोना के रूप में भी आई, क्योंकि लगभग आधा समय और ये कोरोना के कालखंड में ही बीता।
जी। हम्म।
मेरे साथ मेरा दुर्भाग्य ये था कि मैं दो बार संक्रमित हुआ और साढ़े तीन महीने तक मैं खुद इस बीमारी से जूझता रहा।
जी। जी।
मैं ज़मीन का आदमी हूँ, इसलिए परिश्रम करना और कार्यकर्ताओं से संवाद, जनता के बीच में कामकाज ये प्राथमिकता रहती है। लेकिन मुझे इस बात की खुशी है कि कोरोना के कालखंड में सरकार जो दावे करे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने राजस्थान में जोखिम लेकर भी, मैं आज कह सकता हूं कि हम लोगों ने डेढ़ करोड़ लोगों तक राशन पहुंचाया।
हम्म।
ऐसे ही लगभग करोड़ों लोगों तक हमने भोजन की व्यवस्था की, तिरसठ लाख लोगों तक सूखा राशन और डेढ़ करोड़ लोगों तक भोजन सामग्री हम लोगों ने पहुंचाई, तिरासी लाख आरोग्य सेतु और प्रधानमंत्री जो इसमें केयर फंड था उसमें दो लाख पैंसठ हजार लोगों ने शिरकत की। मैं ये मानता हूं कि एक बड़ी चुनौती थी, लेकिन सामाजिक सरोकार से जुड़ के कोई राजनीतिक दल काम करे, मुझे भी ताजुब था, लेकिन मुझे खुशी है कि हमारे कार्यकर्ताओं ने जो मेरी मंशा थी कि हम लोग केवल नारों की नहीं सरोकारों की राजनीति करें, और इसलिए हमने अपने आप को, मैंने खुद को भी और कार्यकर्ताओं को भी इस मंशा से डालने की कोशिश की है।
जी। जी।
आने वाले समय में मैं देखता हूं कि हमारे मोर्चों का आपने जिक्र किया, वो केवल राजनीतिक फ्रंट के और सिपाही के वॉरियर के रूप में काम नहीं करें।
जी। हम्म।
आज हमारा युवा मोर्चा रक्तदान का भी काम करता है, राशन वितरण का भी काम करता है, कहीं सफाई के लिए भी काम करता है।
हम्म।
हमारा जो महिला मोर्चा है वो महिलाओं के मुद्दों पर मुखर होकर काम करें। तो मेरी मंशा ये कि हम केवल नारों की नहीं सरोकारों की राजनीति करें। उस दिशा में हमने बढ़ना शुरू कर दिया और मुझे पूरा भरोसा है कि एक राजनीतिक जन समर्थन के साथ साथ हम सामाजिक कामों से भी लोगों का दिल जीतेंगे और कुल मिलाकर पार्टी एक नया नवाचार कैसे हो, नई उम्र के, नई ऊर्जा के लोग कैसे आएँ, कोशिश हुई है।
जी।
अभी पंचायती राज में 25 साल की उम्र की हमारी बहन जिला प्रमुख बन जाती है। नरेगा की मजदूर बरजीबाई भीलवाड़ा की जिला प्रमुख बन जाती है। आज उस बरजीबाई की कलम से नरेगा के मजदूरों का भुगतान होगा।
जी।
यानी हम लोगों ने कोशिश की कि राजनीति में एक सोशल इंजीनियरिंग के नाते भी, उम्र के नाते भी और नवाचार के नाते भी हम इसमें काम करें। आ, मेरी कोशिश है कि हम लोग इसमें सफल होंगे। इसकी शुरुआत हो गई।
तो डॉक्टर सतीश पूनिया का स्पष्ट रूप से कहना है कि राजनीति केवल नारों की नहीं होनी चाहिए, राजनीति सरोकारों की होनी चाहिए। और वास्तव में भारतीय राजनीति को यदि हम ठीक से देखते हैं तो अनेक उदाहरण यहाँ देखने को मिलते हैं कि राजनीति में भी व्यक्ति शिखर पर रहते हुए भी जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश के अनेक गाँवों में जाकर काम करते हैं, जनसंघ के, भारतीय जनता पार्टी के नेता ठीक प्रकार से जानते होंगे, ऐसे अनेक नाम सामाजिक क्षेत्र में भी देखने को मिलते हैं। वही बात कहीं ना कहीं इस चर्चा में भी निकल के आ रही है कि सेवा ये महत्वपूर्ण है और यदि राजनीति के माध्यम से सेवा होती है तो और प्रभावी रूप से ये काम आगे बढ़ाए जा सकते हैं। सतीश जी, जैसे आपने अभी बताया, दो बार आप भी संक्रमित हुए, एक राजनेता के रूप में, एक सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में आपका जिस प्रकार से अनुभव रहा है, निरंतर अनेक लोगों से मिलना, प्रवास पर जाना, और दो बार आप संक्रमित हुए, क्वारंटाइन होना पड़ा होगा, 14-15 दिन तक एक एक बार में आपको घर में रहना हुआ होगा, किस प्रकार के अनुभव व्यक्तिगत रूप से आए, किस प्रकार से, खासतौर पर सामाजिक व्यक्ति के लिए तो और कठिन काम है कि एकदम घर में कैद रहना, किस प्रकार से समय का आपने सदुपयोग किया, दर्शकों को भी क्या कुछ उससे प्रेरणा मिल सकती है, किस प्रकार से उस समय को निराशा से आशा में बदला जा सकता है?
देखिए, एक बड़ी चुनौती थी, जैसे मैंने कहा कि कोरोना एक बड़ी आपदा थी और शुरुआत में तो किसी को भी नहीं पता था कब तक चलेगा, क्या होगा।
जी।
तो मैं भी उन्हीं लोगों में से था कि शायद हफ्ते दस दिन में इस बीमारी का खात्मा हो जाएगा और हम लोग सामान्य दिनचर्या से काम करेंगे। तो शुरू में ये वर्चुअल प्लेटफॉर्म से परिचित नहीं थे, तो पार्टी की एक्टिविटीज़ उस पर शुरू हुई।
हम्म।
केंद्र के नेता निर्देश देते थे कि हमें सेवा के भाव से काम करना है, पर ये सेवा बिना लोगों के बीच में जाए कैसे होती, तो एक बड़ी चुनौती थी।
हम्म।
ज़िंदगी का जोखिम सबको ही होता है, परिवार सबके हैं, लेकिन मैं घर पे बैठता तो शायद फिर कार्यकर्ता भी लोगों के बीच में नहीं जा पाते, क्योंकि जनता हमें देखती है, हमारा अनुसरण करती है, हमसे अपेक्षा रखती है।
जी।
तो मेरे लिए बड़ा चैलेंज था, इसलिए पूरे कोरोना के कालखंड में मैं खुद भी और मेरे बहुत सारे कार्यकर्ता लोगों के बीच में रहे, राशन सामग्री बांटने से लेके चप्पल जूते चप्पल बांटने से लेके दवाइयाँ बांटने से लेके उनकी दूसरी जो मदद करने से लेके, तो मैं लगभग तीन चार महीने तक घूमता रहा।
जी।
तो मुझे लगा कि मैं सुरक्षित हूँ और अनायास एक दिन पता लगा कि मुझे संक्रमण हुआ। वो जो पहला फेज था चौदह दिन का, सामान्य तौर पर कोशिश की कि ठीक है इसका उपयोग करें, तो कुछ पुरानी पुस्तकें पढ़ी, कुछ लेखन का काम किया, टेलीफोन की फ्रीक्वेंसी बढ़ाई, कार्यकर्ताओं से संवाद किया और उस पूरे कालखंड में हमारे बावन हज़ार बूथ हैं, मैंने कोशिश की कि मैं बूथ स्तर के कार्यकर्ताओं से कनेक्ट करूं, तो लगभग डेढ़ लाख लोगों से मैं प्रत्यक्ष बात कर पाया।
जी, डेढ़ लाख लोगों से?
बिल्कुल डेढ़ लाख लोगों से वर्चुअल प्लेटफॉर्म के जरिए, टेलीफोन के जरिए, ऑडियो के जरिए।
जी। हम्म, हम्म।
तो उससे मुझे कार्यकर्ताओं के बीच में एक जीवंत संवाद का अवसर मिला। कुछ व्यक्तिगत बातें भी हुई, कोई और भी चीज़ों का, पार्टी के बारे में भी कुछ सोचने का, समाज के बारे में भी कुछ व्यक्तिगत एक आदमी का आत्मावलोकन होता है, उसका भी अवसर मिला।
जी।
आ, मुझे लगता है कि जब ये हिदायत के साथ साथ हम भी कहते थे कार्यकर्ताओं को कि मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग रखें, हाथों को सैनिटाइज करें, पर मैं बाद में जब दोबारा संक्रमित हुआ तो मुझे इस बात का एहसास हुआ कि कहना आसान है और उस पर कायम रहना मुश्किल है, खास तौर पर समाज और राजनीति के लोगों के लिए।
हम्म। हम्म।
मेरी मजबूरी थी जनता के बीच में, कार्यकर्ताओं के बीच में, तो मैं कब संक्रमित हुआ, शायद कहीं ना कहीं लापरवाही रही होगी और उसके कारण मुझे एक पीड़ा से अस्पताल में रहना पड़ा।
हम्म। जी। हम्म।
एक लंबे समय तक मैं जनता और कार्यकर्ताओं से दूर रहा। इस बात का मुझे अफसोस था क्योंकि फील्ड में काम करने वाला व्यक्ति यदि घर की चार दीवारी में कैद हो जाए तो बड़ी मुश्किल होती है।
जी।
लेकिन जब दोबारा संक्रमण हुआ तो एक मन में भय था, बीमारी का पहले भय था और उसके बाद इलाज का, उपचार का।
हम्म। हम्म।
पर मैं दर्शकों को यही कहूँगा कि इस बीमारी के बारे में अब तो धीरे धीरे उतार पे है, लेकिन फिर भी कोरोना का खतरा कम नहीं हुआ है, संक्रमण कम नहीं हुआ है, इसलिए इसकी आवश्यक सावधानियाँ अभी भी ज़रूरी हैं।
जी।
और मैं जो समझ पाया, डॉक्टर ये कहते हैं कि इस बीमारी का मास्क एक सर्वाधिक बचाव का उपाय है।
हम्म। जी।
और मैं देखता हूँ कि कई बार इसमें लापरवाही करती है सरकार, चालान करती है, बजाय इसकी नौबत नहीं आए कि मास्क रखेंगे तो पहला बचाव का कारक है।
जी।
दूसरा स्वाभाविक है, जहाँ डिस्टेंसिंग का पालन होता है वो लोग कम संक्रमित होते हैं।
नहीं, पर अकेले में रहने पे जिस प्रकार से कुछ लोगों में निराशा का भाव आता है, अपने आप को आशावादी किस प्रकार से बनाए रखें, सकारात्मक विचार कैसे निरंतर वो आते रहें, उसके लिए क्या कुछ किया जा सकता है?
देखिए, मैं आस्तिक व्यक्ति हूँ और बहुत कर्मकांड तो नहीं जानता था, लेकिन ये समझ पाया कि हनुमान चालीसा पढ़ने से व्यक्ति को उसकी will power मजबूत होती है।
जी।
तो मेरे लिए एक जो संबल का कारण था हनुमान चालीसा, जो मैं नियमित उसका पाठ करता था अस्पताल में भी।
जी।
जो एक निराशा शुरू के एक दो दिनों में आई, लेकिन मुझे ये लगा कि इस बीमारी से मुझे खुद को ही लड़ना होगा। डॉक्टर्स ने भी ये कहा कि आप सामाजिक लोग हैं, लोगों से दूर रहेंगे तो आपको एक अलगाव लग सकता है, एक मानसिक तौर पर आपको परेशानी हो सकती है, तो आपको ही लड़ना है।
जी।
तो मुझे लगता है कि will power किसी भी बीमारी के लिए, इसके लिए भी इच्छा शक्ति ये बड़ा अस्त्र है।
हम्म।
तो व्यक्ति मजबूत रहें, घबराएं नहीं, बराबर उपचार लें। और हमारे यहाँ तो रसोई अपने आप में फार्मेसी है।
जी।
जो इस समय जो हम लोग करते हैं, मजबूरी में करते हैं, मुझे लगता है कि यदि उसको दिनचर्या में शामिल करते कुछ चीज़ें तो हम करते ही हैं।
हम्म हम्म।
जो इम्यूनिटी बूस्टर्स हैं वो हम लोग दवाई के रूप में लेते हैं, मुझे लगता है कि वो हमारी रसोई में पहले से मौजूद हैं।
जी।
सामान्य तौर पर जैसे मेरी दिनचर्या व्यवस्थित नहीं थी, लेकिन अभी वो सारी बीमारी ने मुझे कुछ सिखाया, कुछ व्यक्तिगत भी घंटा आध घंटा व्यक्ति को अपने लिए, चाहे प्राणायाम हो, चाहे सामान्य व्यायाम हो या ध्यान मेडिटेशन हो, तो ऐसा कुछ समय व्यक्ति को, वो चाहे किसी भी फॉर्म पे काम करता हो, किसी मंच पे काम करता हो, किसी जगह काम करता हो, तो मुझे लगता है कि व्यक्ति की नियमित दिनचर्या और उसका कहीं ना कहीं धर्म अध्यात्म के प्रति थोड़ा बहुत समय का नियोजन और उसकी इच्छा शक्ति और उसका खान पान, ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इस बीमारी से भी बचाएंगी और अन्यथा भी उसको स्वस्थ रहने में मदद करेंगी।
हम्म। जी। जी। तो डॉक्टर सतीश जी पूनिया का ये कहना है कि हमारे घर में भी वास्तव में जो रसोई है वो तो अपने आप में एक फार्मेसी है ही, लेकिन उसके साथ में इच्छा शक्ति हमारी मजबूत होनी चाहिए। और किसी ने ठीक ही कहा है, नर हो न निराश करो मन को। तो वास्तव में मनुष्य अपनी इच्छा शक्ति को यदि जागृत कर लेता है तो ऐसा भी कहा जाता है कि तू जो चाहे पर्वत पहाड़ों को फोड़ दे, तू जो चाहे नदियों के मुख को भी मोड़ दे। इतनी जिजीविषा व्यक्ति में रहती है तो कोरोना से भी आराम से पार पाया जा सकता है। सतीश जी, आपसे चर्चा करेंगे जिस प्रकार से पिछले दिनों प्रदेश में अनुशासनात्मक कार्रवाई भी आपने संगठन में अनेक लोगों को लेकर की, जिस प्रकार से चुनाव का दौर था, वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं पुराने वरिष्ठ नेता घनश्याम तिवाड़ी की भी वापसी होती है। एक तरफ अनुशासन का डंडा चलता है, दूसरी तरफ बाहर गए हुए लोगों को वापस लाने का भी काम लगातार चल रहा है। क्या कुछ संदेश देना चाहेंगे इसके माध्यम से?
देखिए, संगठन ये अनुशासन और मर्यादा से ही चलते हैं। उस मर्यादा पर जब आँच आती है, क्योंकि परिवार बढ़े ये तो सब सोचते हैं, परिवार टूटे ये कोई नहीं सोचेगा, न कोई चाहेगा।
जी।
लेकिन फिर भी <clears throat> जब आपको लोकतंत्र में स्थान मिला, इज्जत मिली, मान सम्मान और तवज्जो मिली, तो जो संगठन है वो केवल व्यक्तियों का समूह नहीं है, उसके लिए एक संविधान है, रीति नीति है, परंपरा है। और इसलिए यदि उसमें उद्दंडता रहेगी, उच्छृंखलता रहेगी, आप परिधि से बाहर जाएंगे
जी।
तो सोचने पर विवश होना पड़ेगा। कुछ इस तरीके के उदाहरण थे जिस पर यदि एक्शन नहीं होता तो पार्टी की कमजोरी जाहिर होती। और आप निरपेक्ष रूप से जब फैसला करते हैं कि छोटा हो या बड़ा हो, सब पर अनुशासन का एक जैसा मापदंड है, तो मुझे लगता है कि वो चीज़ संगठन को आगे बढ़ाने में कारगर हो सकती है।
जी। जी।
आपने जिक्र किया कुछ लोगों को हम लोगों ने इंडक्ट किया, वापस लिया, तो मैं बिल्कुल इसमें बहुत ज़्यादा रिजिड भी नहीं हूँ, फर्म भी नहीं हूँ, क्योंकि समय के हिसाब से आ, कुछ लोगों से गलतियाँ होती हैं, उसका वो प्रायश्चित करते हैं, उनका खेद उनको होता है।
जी।
और उम्र के उस पड़ाव पर कोई व्यक्ति ये कहे कि मुझसे गलती हुई और मैं अपना शेष जीवन पार्टी और जनता की सेवा के लिए व्यतीत करना चाहता हूँ, तो हम गुण अवगुण के आधार पर उसका फैसला करते हैं।
तो आने वाले दिनों में कुछ और नाम ऐसे देखने को मिल सकते हैं?
देखिए, काफ़ी चर्चाएं होती हैं, लेकिन बहुत लोगों ने इस बारे में अपनी पहल नहीं की है, लेकिन कार्यकर्ताओं के जरिए कुछ नामों का जिक्र आता है तो उसको हम मेरिट और डीमेरिट के आधार पर देखेंगे, पार्टी को उनको कितनी आवश्यकता है और कितना वो कमिटेड है, इस पर भी विचार करना जरूरी है।
जी। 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 वर्ष दो दो हज़ार इक्कीस आने वाला है, 2020 जा रहा है। इस आ, में एक सुखद खबर वैक्सीन को लेकर भी बार बार में मीडिया रिपोर्ट्स के माध्यम से भी हम सबको मिल रही है, नए वर्ष में वैक्सीन आ जाएगी। वो एक अलग विषय है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते स्वयं के लिए, पार्टी के लिए, अगले वर्ष के लिए क्या कुछ लक्ष्य और उद्देश्य आप निर्धारित करते हैं?
देखिए 2020 पूरी दुनिया के लिए, प्रदेश के लिए भी और पार्टी के असंख्य कार्यकर्ताओं के लिए भी एक संघर्ष का वर्ष था, चुनौती का वर्ष था। और मैं उम्मीद करता हूँ कि अंग्रेजी का नया साल 2021 ये प्रदेशवासियों के लिए भी सुख समृद्धि और शांति लेके आए, आरोग्य लेके आए। अब 2021 क्योंकि मैंने जैसे कहा कि दो बरस इस सरकार के खिलाफ जो कोरोना की मर्यादा के कारण जो नहीं कर पाए, मुझे लगता है कि जनता के ऐसे बहुत सारे मुद्दे हैं जिस पर बहुत मुखर होकर काम करने की आवश्यकता है। दूसरा, मैंने ये कहा था कि अब हम उस दिशा में बढ़ेंगे कि राजस्थान, क्योंकि हमारे लिए एक वैचारिक रूप से काफ़ी मजबूत प्रदेश है जहां भारतीय जनता पार्टी के विचार को प्रमुखता मिलती है और अनेक अवसरों पर हमने सरकारें बनाई हैं। लेकिन अब मैं उस धारणा को तोड़ना चाहता हूं। मैंने अध्यक्ष बनने के बाद भी कहा था कि एक बार ये सरकार, एक बार वो सरकार, लेकिन आज पूरे देश का नक्शा देखें तो कांग्रेस विचार और व्यवहार से नकार दी गई है।
जी।
आज राष्ट्रवाद का विचार और मोदी जी के नेतृत्व में जिस तरीके से कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक हमने देखा कि कश्मीर के जिला परिषदों के चुनाव में भी वहाँ तिरंगे का मान होता है, वहाँ कमल खिलता है।
जी।
तो मेरी कोशिश है कि राजस्थान अब अजय बने, भारतीय जनता पार्टी के विचार के लिहाज से अभेद्य बने और हम लोग और ज़्यादा मजबूती से राजस्थान के निवासियों की सेवा कर पाएँ। इन्हीं मंशा के साथ, इसी नीति और नीयत के साथ हम आगे बढ़ेंगे।
तो डॉक्टर सतीश पूनिया जी का ये कहना है कि उनका निरंतर प्रयास रहेगा कि भारतीय जनता पार्टी का विचार वो प्रदेश की जनता तक अधिकाधिक रूप में वो पहुंचा पाएँ। उन्होंने इस चर्चा में हमारे सामने ये भी विषय रखा कि किस प्रकार से केंद्र सरकार किसानों के कल्याण के लिए, किसानों की आय को दोगुनी करने के लिए, किसानों के हित में जिस प्रकार से कानून का निर्माण कर रही है, वो भी विषय सरलता से इन्होंने रखा। प्रदेश की स्थिति पर भी इन्होंने चर्चा की। साथ में चर्चा इन्होंने ये भी की कि संगठन के माध्यम से किस प्रकार के नवाचार हो रहे हैं, राजनीति के माध्यम से सेवा और सरोकारों की राजनीति किस प्रकार से हो सकती है, इन तमाम विषयों पर सतीश जी ने हमारे से इस कार्यक्रम में चर्चा की। आप आए हमारे स्टूडियो में, आपने तमाम मुद्दों को बहुत सरलता से, सहजता से हमारे दर्शकों के समक्ष रखा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
नमस्कार।